hello dosto, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Anam Logic में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप flipkart पे address किस तरीके से change कर सकते हो। मतलब अगर आपको if address change करना है तो आप किस तरीके से कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए, आपने तीन डॉट के बटन के ऊपर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पे देखिए my account में आपको चला जाना है, ठीक है। तो my account में जैसे ही आप जाते हो तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ऑलरेडी तीन address है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन address है और आप चाहते हो कि आप बार-बार address यहाँ पे address न्यू करके ऐड करने की झंझट मारी आपकी नहीं रहे, आप अपने सारे के सारे address यहाँ पे डाल दीजिए। यहाँ पे न्यू address जैसे आप करोगे ना तो यहाँ पे देखिए आपको पहली बार तो यहाँ पे डालने मिलेगा। यहाँ पे अगर वो लोकेशन नहीं है तो नो कर दीजिए, ठीक है। और नया address आपको डालना है तो नाम, phone number, pin code, state, आपकी जो सिटी है वो, और यहाँ पे आपका जो पूरा address है जो आधार कार्ड में या लाइट बिल वगैरह में होता है वो पूरा के पूरा पूरा डाल दीजिए, जहाँ पे आपके जो ऑर्डर आप करोगे तो वहाँ पे प्लेस हो जाए, ठीक है। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, address डाल के यहाँ पे सेव का बटन जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे वो address आपको शो करने लगेगा, ठीक है। तो आप चाहते हो कि ये जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी फ़िलहाल मेरा ये वाला address है, मुंबई का address है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये नीचे का जो address है ना, ये address आए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपल सा ये तीन डॉट का बटन आपको साइड में दिखाई दे रहा है, तो सिंपल सा क्या करोगे, ये तीन डॉट के बटन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो एडिट है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। ये आ गया आपका address सामने, ठीक है। और जैसे इसको आप सेव करते हो ना तो ये दूसरे नंबर से पहले नंबर पे चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब ये दूसरे नंबर पे था तो अब वो आ गया पहले नंबर पे, यानी कि आप कोई भी ऑर्डर अभी करोगे ना तो यहाँ पे क्या है कि आपको है ना इस, इस address पे आएगा, पहले, पहला नंबर वाला जो address है उस पे आएगा। यहाँ पे देखिए पहला वाला address पे आएगा। इसी तरह आपको अभी आपको चाहिए, ये अभी आपका ऑफिस का address है तो इस address पे अभी आपको मंगाना है। तो सिंपल से क्या करना है, आपको ये तीन डॉट के ऊपर क्लिक करना है, एडिट पे जाना है, फिर कुछ चेंजेस नहीं करना है, सिंपल सा सेव कर देना है। और ये जो address है तो ये देखिए ये जो लास्ट वाला address था वो पहले नंबर पे चला गया। तो यहाँ पे मैंने ब्लर करके रखा है, आप पिन कोड से अंदाज़ा लगा दीजिए कि पिन कोड देखिए कौन कौन सा पिन कोड है। पहले ये ला-, ये वाला पिन कोड लास्ट में था, अब वो पहले नंबर पे चला गया। अब आप कोई भी ऑर्डर करोगे तो ये फर्स्ट जो है address दिया है ना, ये फाइव डबल ज़ीरो थ्री यानी three nine five double zero three, इस पिन कोड के ऊपर मेरा जो भी ऑर्डर है वो प्लेस होगा। अब फॉर एग्जांपल अब मुझे ये दूसरा, ये मेरा घर का address है three nine four two three five, ये जो पिन कोड है ये मेरे घर का address है, तो इस घर के address पे मुझे मंगाना है। तो सिंपल से मैं क्या करूँगा, तीन डॉट के ऊपर क्लिक करूँगा, एडिट के ऊपर क्लिक करूँगा, ये आ गया मेरा address, यहाँ पे मैं सेव कर दूंगा। तो अब देखना वो जो three nine four two three five था, वो जो सेकंड नंबर पे था वो फर्स्ट नंबर पे चला गया है। अब मैं जो भी ऑर्डर करूंगा तो वो पहले नंबर पे आ जाएगा। तो इस तरीके से आप address की अदला बदली या address change कर सकते हो। और इन तीनों में से अगर आपका कोई भी address नहीं है तो आपको क्या करना है, ऐड न्यू करना है। और सिंपल सा अगर ये महाराष्ट्र वाला नहीं है तो आपको नो करना है।
ठीक है, तो यहाँ पे आपका नाम, फ़ोन नंबर डाल दीजिए, आपके एरिया का पिन कोड नंबर डाल दीजिए, जो स्टेट है वो डाल दीजिए, यानी कि जो स्टार आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा वो भरना कंपलसरी है, उसके बिना आपका एक्सेप्ट करेगा भी नहीं। स्टेट डालना ज़रूरी है, सिटी डालना ज़रूरी है, आपका हाउस नंबर, बिल्डिंग वगैरह, रोड नंबर, जो भी आपके जो जहाँ पे आपको ऑर्डर प्लेस करना है उस ऑर्डर डालना आपको ज़रूरी है। यहाँ पे सेव का बटन जैसे आप क्लिक करोगे तो सिंपल से यहाँ पे वो address शो हो जाएगा, यानी कि आप कितने भी address डाल सकते हैं। मेरा देखिए यहाँ पे तीन address शो कर रहे हैं, एक pin code three nine four two three five, एक चार ट्रिपल जीरो एट नाइन और एक three nine five double zero one, यानी एक ऑफिस का, एक मेरे घर का, एक मेरे बम्बई वाले address का, यानी ये मेरी मासी का है। तो मैं वहाँ पे भी कभी, क्योंकि वहाँ पे भी अच्छे ऑफर्स आते हैं तो मैं वहाँ पे भी कभी कभार मंगा लेता हूँ। तो दोस्तों ये रहा, इस तरीके से आप अपने address को change कर सकते हो। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपकी सारी कन्फ्यूज़न इस वीडियो से दूर हो गई होगी। अगर दूर हो गई है तो मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर ज़रूर करना ताकि सारे लोगों को पता चले, और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई भी इंटरेस्टिंग वीडियो मिले तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। और दोस्तों जाते जाते आपके भाई के लिए एक लाइक तो बनता है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.